हेलो एंड welcome दोस्तों, मैं दीपक और आप देख रहे हो Dipak Shelar यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि ICICI net banking का यूज़र आईडी और पासवर्ड आप भूल गए हो तो उसे हम किस तरह से फॉरगेट कर सकते हैं एकदम ईजीली। ज़्यादा कुछ मेहनत लेने की ज़रूरत नहीं, बस आपके पास आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर और आपका डेबिट कार्ड होना चाहिए। ईजीली आप अपना ICICI bank का यूज़र नेम और यहाँ पे पासवर्ड जो कुछ नेट बैंकिंग का होता है आप ईजीली फॉरगेट कर सकते हो, ईजीली चेंज कर सकते हो। क्या कुछ प्रोसेस है, सब कुछ मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप लाइव करके दिखाऊंगा। दोस्तों उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों ने हमारे चैनल पर न्यू विजिट किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आगे आने वाली बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कीजिए। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो मेरे दोस्तों हम आ गए अपने मोबाइल अकाउंट स्क्रीन की ओर। सबसे पहले हमें एक ब्राउज़र की हेल्प लेनी पड़ेगी, तो हम यहाँ पे चले गूगल क्रोम को ओपन कर लेते हैं। गूगल क्रोम को ओपन करने के बाद आपको ICICI bank के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, ICICI bank dot com. यहाँ पे ध्यान से आप यूआरएल देख लीजिए। इस वेबसाइट को आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको ऊपर की साइड में यहाँ पे लॉगिन वाला एक ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ पे ध्यान से दीजिए। लॉगिन वाले ऑप्शन पे आप लोगों को टैप करना है। तो लॉगिन पे टैप करने के बाद यहाँ पे हम पर्सनल बैंकिंग यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते। अब जो कुछ है या ना रहे नेट या फिर जो कुछ है आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे पर्सनल बैंकिंग सिलेक्ट कर लेते। पर्सनल बैंकिंग सिलेक्ट करने के बाद नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा forget user ID and password वाला। यहाँ पे मैं आप लोगों को शो कराता हूँ। इस वाले ऑप्शन पे आप लोगों को सिंपली टैप कर लेना है। इस ऑप्शन पे टैप करने के बाद आपके पास दो ऑप्शन खुल जाएगा, get user ID, get password. तो हमें सबसे पहले यूज़र आईडी हम फॉरगेट करना सिखाएंगे, उसके बाद पासवर्ड फॉरगेट करना सिखाएंगे। तो फिलहाल गेट यूज़र आईडी पे हम क्लिक कर लेते हैं। गेट यूज़र आईडी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके पास दो तीन ऑप्शन खुल जाएंगे, bank account, debit card, credit card. इसमें से कोई भी एक ऑप्शन सिलेक्ट कर लीजिए। चलिए हम बैंक अकाउंट ही रहने देते हैं, हमारा बैंक अकाउंट नंबर हम यहाँ पे एंटर कर लेते और अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर कर लेते। तो फटाफट से सारे डिटेल्स भर लेते और उसके बाद इस वीडियो को हम कंटिन्यू कर लेते। तो यहाँ पे फटाफट हम हमारा bank account number, register mobile number हम भर लेते। तो भर लिया हमने, सिंपली हम प्रोसेस पे टैप कर लेते हैं। तो यहाँ पे प्रोसेस वाला जो बटन दिख रहा है इस पर हमें क्लिक करना है। तो यहाँ पे प्रोसेस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारा डेबिट कार्ड के पीछे के साइड यहाँ पे ए बी सी डी कुछ अल्फ़ाबेटिकल लेटर बने होते हैं, लेटर के नीचे नंबर लिखे हुए होते हैं, वो नंबर आप लोगों को यहाँ पे एंटर कर लेने हैं। तो यहाँ पे मेरे पास सामने कुछ ऑप्शन खुल के आ गए, जी जे एल। तो जी के नीचे जो नंबर है, जे के नीचे जो नंबर है और एल के नीचे जो नंबर है वो मुझे एंटर करना पड़ेगा। हर किसी के कार्ड के नंबर अलग अलग होते हैं, तो आप अपने कार्ड के हिसाब से देख सकते हो। तो ये सारी डिटेल्स हम भर लेते। तो हमने डिटेल्स भर ली और सिंपली हम प्रोसेस पे क्लिक कर लेते हैं। तो हमें यहाँ पे प्रोसेस वाले टैब पे हमें क्लिक कर लेना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं congratulation your internet banking user ID has been send your register mobile number. हमारे रजिस्टर मोबाइल नंबर पे यहाँ पे इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र आईडी यहाँ पे आ गया है, जो कि आप देख सकते हो ऊपर की तरफ से यहाँ पे मुझे मैसेज भी मिल गया है, जो मैसेज मैं आप लोगों को साइड में यहाँ पे शो करवा दूंगा। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पे देखते हैं इंटरनेट का यूज़र यूज़र नेम हमारे पास आ गया है क्या। तो यहाँ पे मैसेज हमें मिल गया, मैसेज में हमारा यूज़र आईडी यहाँ पे आ गया है। तो यूज़र आईडी हमें ध्यान में रखना है। और हम अब सीखते हैं कि बाबा पासवर्ड किस तरह से हम फॉरगेट कर सकते हैं।
तो यहाँ पे हम यहाँ पे यूज़र आईडी तो आप लोगों ने सीख लिया कि किस तरह से हम फॉरगेट करते हैं, सेम प्रोसेस है, थोड़ा सा यहाँ पे चेंजेस है। तो फिर से हम एक ब्राउज़र में चले जाते हैं, चलो गूगल क्रोम में चले जाते हैं और फिर से हम यहाँ पे चले जाते हैं यहाँ पे ICICI bank dot com इस ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो यहाँ पे हम जाते हैं, सेम प्रोसेस हमें करना है। ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पे फ़िलहाल नेट थोड़ा स्लो चल रहा है। लॉगिन वाले ऑप्शन पे फिर से हमें टैप करना है, तो लॉगिन पे टैप करना है। फिर से हमें यहाँ पे पर्सनल बैंकिंग यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। फिर से हमें यहाँ पे चलना है, यहाँ पे forget user ID and password वाले ऑप्शन पे। तो यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने क्लिक कर लिया। अब इस बार हमें गेट पासवर्ड पे क्लिक करना है ताकि हमें पासवर्ड ही फॉरगेट करना है। तो गेट पासवर्ड पे क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे यूज़र आईडी एंटर कर लेना है। तो फटाफट से हम यूज़र आईडी एंटर कर लेते हैं। यूज़र आईडी तो हम लोगों ने पहले ही सीख लिया कि फॉरगेट कैसे कर सकते हैं। तो अब यूज़र आईडी एंटर कर लिया, सिंपली प्रोसेस पे हमें क्लिक कर लेना है। प्रोसेस पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन खुल जाएगा, रजिस्टर मोबाइल नंबर एंटर कर लें। तो रजिस्टर मोबाइल नंबर फटाफट से हम यहाँ पे फिल कर लेंगे। मोबाइल नंबर फिल कर लिया, सिंपली हम प्रोसेस पे क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम प्रोसेस पे क्लिक कर लेते हैं। प्रोसेस पे क्लिक करने के बाद ओटीपी हमारे पास आ जाएगा। हमें वो ओटीपी यहाँ पे एंटर करना है। ओटीपी हमारे रजिस्टर मोबाइल नंबर पे आ गए। ओटीपी हम फटाफट से यहाँ पे एंटर कर लेते हैं। तो फटाफट ओटीपी को हम एंटर कर लेते हैं और सिंपली हमें यहाँ पे प्रोसेस पे क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे हम प्रोसेस पे क्लिक कर लेते हैं। फिर तो प्रोसेस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे न्यू विंडो खुला के आ गए। यहाँ पे आपको न्यू पासवर्ड और यहाँ पे कंफर्म न्यू पासवर्ड, जो कुछ आपके मन से जो पासवर्ड डालना है वो पासवर्ड आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो फिलहाल मैंने पासवर्ड एंटर कर लिया, नया पासवर्ड मैंने बना लिया। सिंपली हमें प्रोसेस पे क्लिक कर लेना है। तो हम यहाँ पे प्रोसेस पे क्लिक कर लेते हैं। तो प्रोसेस पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं congratulation your internet banking password has been successfully generated. जो हमने पासवर्ड डाला था वो पासवर्ड सक्सेसफुली जनरेट हो गया। तो सिंपली हमें लॉगिन करके इसे लॉगिन करके देख लेना है कि भाई हमारा यूज़र आईडी पासवर्ड दोनों भी यहाँ पे सक्सेसफुली जनरेट हो गया, मतलब चेंज हो गया। चाहे तो आप फॉरगेट करना चाहते हैं तो फॉरगेट भी इसी तरह से कर सकते हो, चेंज करना है तो चेंज भी कर सकते हो। तो फटाफट से हम हमारा यूज़र आईडी पासवर्ड एंटर कर लेते और यहाँ पे लॉगिन करके एक, एक बार देख लेते। तो हम फटाफट से सारी डिटेल्स यहाँ पे फिल कर लेते हैं। <clears throat> तो यहाँ पे हमें यहाँ पे यूज़र आईडी एंटर कर लेना है सबसे पहले, उसके बाद पासवर्ड एंटर कर लेना है और लॉगिन पे क्लिक करना है। तो डिटेल्स मैंने भर ली है, अब लॉगिन करके आप लोगों को दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा अकाउंट सक्सेसफुली यहाँ पे लॉगिन हो गया। इसी तरह से हम अपना यूज़र आईडी पासवर्ड यहाँ पे फॉरगेट कर सकते हैं। एकदम ईजी प्रोसेस है, बस स्टेप बाय स्टेप मैंने जो कुछ आप लोगों को बताया उसी तरह से आप फॉलो करके सारा प्रोसेस सीख सकते हैं। बस आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों। ऐसे इंटरेस्टेड इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर आता रहता हूँ। तो ऐसे वीडियो पाने के लिए आप लोगों को क्या करना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आगे आने वाली बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करके यहाँ पे ऑल नोटिफिकेशन ऑन करने। बस आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।